सो ये है Pulsar 150 और आज के इस वीडियो में पूरा जो हेडलाइट का असेंबली है प्रॉपर तरीके से फिटिंग होने वाला है एकदम 100 परसेंट। और यहाँ पे इसका जो कान है देख सकते हैं, प्रॉपर तरीके से उन्होंने काट दिया है। कैसे प्रॉपर तरीके से अच्छे से फिटिंग करे जैसे बाद में प्रॉब्लम भी ना आए और एकदम सिंपल फिटिंग भी हो जाए, तो इस वीडियो को देखो। सबसे पहले मैंने सोचा कि ये वाला डोम खरीद लेते हैं। एक्चुअली मैंने बजाज बॉक्सर का पूरा हेडलाइट खरीद लिया था। उसके बाद जो आपका हेडलाइट है ये वाला, वो हम इस तरीके से हेडलाइट के अंदर फिटिंग कर देंगे, उसके बाद यहाँ पे अटैच कर देंगे। बट बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि भाई ये वाला डोम हटा दो, इसको नॉर्मल ऐसे ही फिटिंग करो। और जो इंडिकेटर्स है मैंने ऊपर में माउंटिंग किया था, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि नीचे माउंटिंग करो। फिटिंग कैसे होगा देखो, सबसे पहले आपको अगर आप इस तरह का फिटिंग करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको ये वाला चीज़ बाय करना पड़ेगा। पल्सर का जो पूरा सेट आता है ये वाला टी, ये बाय करना पड़ेगा। अगर आपका बजाज बॉक्सर है तो उसके बाद भी ये कान आता है तो वो आप बाय कर सकते हो। ये Pulsar 150, तो Pulsar 150, 180 या 220 में आपको ये वाला हेडलाइट लगाना है तो कैसे फिटिंग होगा देखो। सबसे पहले आपको ये वाला ऊपर का कान यहाँ पे काट दीजिए, यहाँ पे काट दीजिए। उसके बाद एकदम एक्यूरेट तरीके से यहाँ पे आपको ड्रिल करना है और नीचे एक ड्रिल करना है। ये मेजरमेंट देख लो, सेम इसी जगह पर आपको ड्रिल करना है। यहाँ पे एक ड्रिल कर लो और यहाँ पे एक ड्रिल कर लो, ठीक है। और सेम इस तरह इस कान पे यहाँ पे आप ड्रिल कर लो एकदम ऊपर में और यहाँ पे ड्रिल कर लो। यही वाला फिटिंग करो तभी आपका पूरा जो फिटिंग है वो एकदम एक्यूरेट आएगा। सो ये सबसे पहले हम इसके इंडिकेटर्स नीचे से माउंटिंग कर दे रहे हैं, ये आप इस तरीके से डाल दीजिए। ये आपके इंडिकेटर्स इस तरीके से नीचे एकदम सही तरीके से माउंटिंग हो जाएगा, कोई भी आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप खोल भी सकते हो और इसको निकाल के रिपेयर भी कर सकते हो। और ये वाला इंडिकेटर्स हम यहाँ पे माउंटिंग कर देंगे और देखिए ये वाला इंडिकेटर्स यहाँ पे माउंटिंग हो गया, कितना सही तरीके से माउंटिंग हो गया, पूरा असेंबली निकल जाता है। देखो ये देखो मेरा ये पूरा असेंबली हाथ मेरे हाथ में आ गया। देखो ये असेंबली आपका हाथ में आ गया। आप इसमें जो भी रिपेयर वगैरह काम है, सॉकेट खोलना है, टी चेंज करना है, कर सकते हो। ये आपके एज it is fitting हो जाएगा। इसलिए मैं बोलता हूँ ये वाला टी आप परचेस कर लो, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, पल्सर का परचेस कर सकते हो। यहाँ पे फिटिंग हो जाता है इस तरीके से, ठीक है। ओके, हेडलाइट फिटिंग जो है इस तरीके से होगा। यहाँ पे मैंने ड्रिल किया है दस एम एम का, देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ड्रिल करना है अगर आपको इस तरह का हेडलाइट आप परचेस करते हो। और यहाँ पे एकदम सही तरीके से दस, दस नंबर का बोल्ट जिसे कहते हैं, ये वाला बोल्ट घुस जाए। यहाँ पे आपको तीनों को लेकर ड्रिल करना है। यहाँ पे मैंने ड्रिल करा है, यहाँ पे मैंने ड्रिल किया है, देख सकते हो, और यहाँ पे मैंने ड्रिल किया है। उसके बाद आपको फिटमेंट लगेगा ये वाला, आप इस तरीके से बना लीजिए, आप एक बार देख लो इस तरीके से आपको ड्रिल सभी ये दस, और ये जो भी ड्रिल है वो सब कुछ दस नंबर, मतलब ये वाला जो बोल्ट है इसके हिसाब से ये वाला ड्रिल किया हुआ है। इस तरह का आपको टुकड़ा बनाना पड़ेगा। हो गया। आपको दो नट बोल्ट लगेगा दस नंबर का, इजीली मार्केट में मिल जाता है चार रुपीज़ और फाइव रुपीज़ के पर पीस के हिसाब से। और आपको दो नट चाहिए एक बोल्ट में ही, और एक बोल्ट में दो नट चाहिए, इस तरह का आपको कर लेना है, ये आपका चाहिए। उसके बाद आपको तेरह नंबर का बोल्ट चाहिए जो कि तीन इंच लॉन्ग हो, इसी में भी आपको तीन नट चाहिए, एक दो तीन, ऐसा आपको दो चाहिए, एक और दो, ठीक है। इतना सा ये सब चीज़ें चाहिए आपको फिटिंग करने के लिए। चाहे आप अभी मैं आपको फिटिंग दिखाता हूँ, बिल्कुल ईजी प्रोसेस है बट फिटिंग एक्यूरेट होगा।
सो इस फिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको ये वाला टुकड़ा चाहिए और जहाँ पे ये वाला डॉट लिखा हुआ है, जहाँ पे डॉट सर्टिफाइड लिखा हुआ है वो ऊपर रहेगा, मतलब हेडलाइट आपका इस तरीके से फिटिंग होगा, डॉट वाला हिस्सा ऊपर रहेगा। तो ऊपर की तरफ आप करते हुए आपको ये वाला जो देख रहे हैं एकदम इस तरीके से आपको फिटिंग करनी है, यहाँ पे ड्रिल करके यहाँ पे घिस दीजिए और इस कोना पे घिस दीजिए। तो फिटिंग कुछ इस तरीके से होगा, देख लो ये वाला हिस्सा इस तरफ जाएगा, ये वाला हिस्सा इस तरफ जाएगा। आपको इस तरीके से लेना है, इसके अंदर दस नंबर का बोल्ट है, डाल दीजिए और आपको एक बोल्ट यहाँ पे अटैच करना है पहले से। उसके बाद इसके अंदर से एक घुस जाएगा, देख लो घुस गया। और एंड हिस्से में आपको ये वाला जो नट देख रहे हैं इसको आपको लगा देना है। तो फिटिंग देख लो कुछ इस तरीके से होगा। और यहाँ पे हम जो बाकी का फिटमेंट है वो करेंगे, अपने हिसाब से आप एडजस्ट करके लगा दो। अगर आपको ये वाला अगर आपको ये वाला हेडलाइट अपने बाइक में बिल्कुल अच्छे से माउंटिंग करना है, जाकि बाद में प्रॉब्लम ना आए, नो वेल्डिंग नो कटिंग वगैरह, सिंपल ड्रिल करके आपको फिटिंग करना है, तभी आप ये वाला वीडियो को देखो। अदरवाइज आपको पता है कि हेडलाइट लगने कैसा वाला है। तो मैंने पकड़ते हुए इसको मैंने टाइट कर दिया, तो ये हम ये हमारा जो फिटमेंट है वो लग गया। और ये देख सकते हैं कितना हैवी है। ये वाला जो हेडलाइट है सेम आपको इसका जो ये वाला क्लैंप है इसको आपको इस तरीके से बना लेना है, ये ऊपर की तरफ रहते हुए, मतलब ऐसे ऐसे रहेगा। सबसे पहले हम यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बोल्ट अटैच कर दिए हैं और इसके बाद इसके बाद इस होल में घुसा इस होल में हम घुसा देंगे और इसको ऊपर की तरफ रखते हुए इस तरीके से फिटिंग हो जाएगा। और यहाँ पे जो बोल्ट है वो हम इस तरीके से अटैच कर देंगे। देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से फिटमेंट हो चुका है। तो फिटमेंट लगने के बाद आपको कुछ इस तरीके से माउंटिंग होगा, नीट एंड क्लीन होगा के देख सकते हो, कोई भी एक्स्ट्रा वगैरह कुछ है नहीं। और हाँ, यहाँ पे एक फिन्स आता है इसका, इसको आपको जस्ट ग्राइंडिंग जस्ट ग्राइंडर की मदद से इसको आपको काट देना है, अदरवाइज ये फिटिंग नहीं होगा। इसको भी ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा काट दीजिए और कुछ भी करने की जरूरत नहीं, फिटिंग इस तरीके से हो जाएगा। सो नेक्स्ट फिटमेंट है इस तेरह नंबर का जो बोल्ट है, ये आपको तीन इंच वाला लेना है, मतलब थोड़ा सा लंबा लेना है। अब आपको अंदर से डालना है, ठीक है, ये अंदर वाला है, ये बाहर वाला है। तो अंदर से आपको इस तरीके से डाल दीजिए, उसके बाद इस तरीके से डाल दीजिए, इस तरीके से फिटिंग हो जाएगा। ये देखो, ये इस तरीके से फिटिंग होगा। उसके बाद आपको वाइसर लेना है और उसके बाद एक बोल्ट को आपको टाइट करना है। और ये हमने इसको फुल टाइट कर दिया, देख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं।
और गाइस आप कोशिश करना ये लोहे का बोल्ट ना यूज़ करके आप स्टील का बोल्ट यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके बाद फिटमेंट बिल्कुल ईजी है और एक आपको नट लेना है और आपको इसमें इस तरीके से जब लगा दीजिए और सेम इस तरीके से लगा दीजिए। अभी मेन फिटिंग का बात हो रहा है। अभी मेन फिटिंग और एडजस्टमेंट के लिए हम ये वाला नट यूज़ करें मैं आपको करके दिखाता हूँ। बिल्कुल ईजी है देखो। तो हमने तो हमने इस तरीके से कुछ फिटिंग किया है देखो। प्रॉपर तरीके से ना ही टूटेगा और ना ही हिलेगा। और जो डॉट वाला लिखा हुआ है वो ऊपर की तरफ़ रहेगा। ये इस होल में लगा देंगे और जाएगा और भी जाएगा। और यहाँ पे देखो ये हिस्सा इसके अंदर से नहीं जा रहा तो हम जो भी छोटा सा हिस्सा है ये वाला तो हम इसको काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। अभी गैस फिटिंग देखो, इसको मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा हिस्सा काट दिया। अभी बिल्कुल ईजिली फिटिंग हो जाएगी, इस तरह से आप डाल दीजिए, इसके अंदर घुस गया और इसके अंदर देखो घुस गया, ये देखो। अभी ये वाला हिस्सा हमने नट इसलिए रखा है, अंदर से हम टाइट कर देंगे इस तरीके से। आप जहाँ पे सूटेबल लगे, सबसे पहले आपको ये नट जो है इस तरह से करना है, और जहाँ पे आपका सूटेबल लगे आप इस इस साइड भी कर सकते हैं और इसको खोल के इस साइड भी कर सकते हैं। जहाँ पे आपका बिल्कुल सेंटर में होके आप अपने हिसाब से देख लो, तो मेरा सेंटर में मतलब लगभग यही हुआ है, ठीक है। तो हम इस ये वाला जो अंदर का नट है वो सबसे हम यहाँ पे टाइट कर देंगे हल्का सा, और यहाँ पे हम कर देंगे। उसके बाद इसको लॉक करने के लिए बाहर से जो नट है, बाहर से जो नट है वो हम टाइट कर देंगे। ये हो गया टाइट, ठीक है। और जो भी एडजस्टमेंट करने के बाद जो भी आपको एक्स्ट्रा हो वो यहाँ से आप काट दीजिए, और ये पे इतने एक्स्ट्रा हो रहा है हम यहाँ से काट देंगे। तो इस हिसाब से आपका हेडलाइट जो बिल्कुल आप सेंटर में हो सकता है, बिल्कुल सेंटर में हो जाएगा। आपको एलाइन वगैरह करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप नट को लूज वगैरह करके आपको हेडलाइट को इस साइड कर सकते हैं, इस हेडलाइट को इस साइड भी कर सकते हैं। और हेडलाइट को ऊपर नीचे कैसे करें, उसके लिए आपको ये वाला जो नट देख रहे हैं यहाँ पे, इसको आप लूज़ करके आप इस हेडलाइट को ऊपर नीचे और इसको लूज़ करके ऊपर नीचे राइट लेफ्ट सब कुछ कर सकते हैं गाइज। तो इस मैकेनिज्म की मदद से आप ये वाला हेडलाइट को प्रॉपर तरीके से सेंटर में भी कर सकते हैं। तो चलिए इसका ऊपर का जो टी हैंडल वो लगाता हूँ, उसके बाद देखो कैसा प्यारा निकल के आता है। सो ये देखो परफेक्ट तरीके से हमारा हेडलाइट और इंडिकेटर्स फिटिंग हो चुका है। और यहाँ पे इंडिकेटर देख सकते हैं आपके हिसाब से मैंने थोड़ा सा डाउन किया है, आपने जैसा कमेंट किया था। और टायर्स वगैरह देख लो, और हेडलाइट का जो ऊपर का पार्ट है देख लो आप, मतलब डिज़ाइन देखो बाइक का, आप कमेंट में बताओ आपको किस तरीके से इस, इसका डिज़ाइन लग रहा है। अभी देखो, और ये वाला जो डोम मैंने पहले किया था ना, वो ना गंदा दिख रहा था, अभी कितना नीट एंड क्लीन देख सकते हैं वर्क है।
और यहाँ पे इसको हम पेंट वगैरह कर देंगे। एडजस्टमेंट के लिए भी हमने जगह छोड़ा है, ऊपर नीचे लाइट रेप जो भी आपका एडजस्टमेंट है वो आप कर सकते हैं। प्रॉपर तरीके से फिटिंग होगा। और आपको मतलब कहीं पे भी आपको नहीं दिखा गया यहाँ पे फिटिंग का इतना ज़्यादा गैपिंग वगैरह छोड़ा है, वेल्डिंग वगैरह कुछ भी नहीं, देखो सिंपल फिटिंग है। आइडिया मैंने आपको दिखा है। और अभी बाइक देख लो कुछ इस तरीके से लुक आ रहा है। तो इस वीडियो में गाइस इतना ही मैं आपको फिटिंग के बारे में बताने वाला था, तो फिटिंग मैंने करके दिखा दिया आपको। मिलते हैं अगले पार्ट में। बहुत सारे लोग इसको इंस्टॉल करते हैं बट इसका जो फिटिंग है वो नहीं दिखाते, पर मैंने आपको प्रॉपर तरीके से फिटिंग क्या क्या आपको परचेस करना पड़ेगा, कौन सा नट बोल्ट आपको परचेस करना पड़ेगा, कैसे आपको ड्रिल करना है, सब कुछ फिटिंग करते हैं। अगर आपको इस तरह का फिटिंग चाहिए अपने हेडलाइट में तो आप ये वाला ट्यूटोरियल देख के कर सकते हैं। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में, तक बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, वीडियो को पसंद आए तो लाइक भी करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो ऐसे इंडस्ट्री मोटिवेशन के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।